नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. आज का keyboard का क्लास होगा, मतलब आज Nuendo Cubase कुछ नहीं उसका ऊपर करेंगे, नहीं नहीं तो एबल्टन के ऊपर भी नहीं कुछ करेंगे। keyboard का कंसेप्शन आप लोगों को पहले क्लियर करना है, मतलब जिसका कंसेप्शन नहीं है उसके लिए क्लियर करना है। तो देखिए, हम लोग अरेंजमेंट करते हैं, हम लोग बहुत सारा कुछ बजाते हैं और कुछ कुछ आदमी लोग तो बहुत सारा गाना बजा देते हैं, मगर क्या नोट जा रहा है उसका उसका बारे में कोई आ, मतलब उसका कोई आइडिया नहीं है, मगर वो बजा देते हैं, कोई गाना सुनकर बजा देते हैं। ये एक्स्ट्रा टैलेंटेड आदमी लोग हैं, मतलब जो गाना सुनकर बजा दे सकते बजा सकते हैं, तो ये एक्स्ट्रा टैलेंटेड लोग हैं। तो देखिए, नॉर्मली हम keyboard का लेसन का एक कोर कोर कंसेप्शन दे रहे हैं आप लोगों को, एकदम कोर कंसेप्शन। तो वो क्या है, कॉर्ड्स जब तक आप लोग नहीं करोगे, मतलब ट्रायड कॉर्ड्स, ट्रायड कॉर्ड्स में पूरा गाना कंप्लीट हो जाता है। ट्रायड जैसे कि MAJOR TRIAD, MINOR TRIAD. तो ट्रायड का मतलब है तीनों एक साथ, तीनों एक साथ नोट लगाना पड़ेगा। तो तीनों एक साथ नोट लगा के जो ट्रायड कॉर्ड बनता है, तो वैसे तो हम लोग क्या करते हैं नॉर्मली कोई भी तीनों नोट डाल नहीं सकते, एक एक रूल है, रूल के ऊपर ये करना चाहिए। तो देखिए, पहला हमारा जो सजेशन है, जो keyboard उतना अच्छा नहीं जानते हैं, मतलब keyboard के ऊपर कंसेप्शन नहीं है, वो थोड़ा सा सीख सीखना चाहते हैं और थोड़ा थोड़ा करके आगे बढ़ना चाहते हैं, तो उसको हमारा जो कंसेप्शन के हिसाब से आप लोग थोड़ा ये लेबलिंग कर दीजिए। जैसे कि ये जी नोट है, ए है, ए बी है, सी है, डी है, ई है, एफ है, ये लगा लीजिए। छोटा छोटा स्टिकर मिलता है, वो स्टिकर लगा के उसमें लिख दीजिए, क्योंकि जो लेसन हम देने के लिए जा रहा है आप लोगों को, तो वो लेसन क्या होगा, वो लेसन आप लोग जब काम करोगे उसके ऊपर, तो तब आप लोगों को वो नोट कंसेप्ट होना चाहिए। और ऊपर का जो नोट है, ऊपर का नोट हम लिख देते हैं, जैसे कि ये एफ शार्प हो गया, एफ शार्प ऐसा टाइप के हैश होता है एफ शार्प। इसके बाद ये जी शार्प हो गया, ये बी फ्लैट हो गया, B capital B small B हो गया, ये सी शार्प हो गया और ये डी शार्प, डी शार्प हो गया, हो गया। तो ये देखिए सब सेम ही है, ए भी एफ शार्प हो गया, ए जी शार्प हो गया, ए बी फ्लैट हो गया, ए सी शार्प हो गया, ए डी शार्प हो गया, सेम एफ शार्प हो गया, जी शार्प हो गया, बी फ्लैट हो गया, सी शार्प हो गया, डी शार्प हो गया। तो ये सेम करके आप लोग पूरा कंप्लीट कर दीजिए। पाँच ऑक्टेव का keyboard keyboard का सी से सी से चालू होता है। तो आप लोग आप लोग देखोगे तो सी में एक्चुअली ये ये जो इधर का जो नोट दिया हुआ है ये थोड़ा एक्स्ट्रा करके, नॉर्मली keyboard आप लोग जब बजाओगे सिंपल के हिसाब से सी से चालू हुआ है, C D E F G A B C, D E F G A B C. तो ऐसा ऐसा करके चलता है नीचे का, और ऊपर का तो हम बोल दिया, वो पहले लिख लीजिए, ये हो गया। वो लिख लेने का, लिखने का बाद ट्रायड कॉर्ड, मतलब ट्रायड कॉर्ड किससे होता है, जैसे कि major triad, major triad, major बात जब आएगा ना तो गा जो होता है वो शुद्ध होता है, मतलब गा शुद्ध होता है नॉर्मली, सारे गामा पाधा निसा। तो ये सारे गामा का एक बहुत अच्छा कंसेप्शन है, वो हम बोल दे रहे हैं। होल नोट और हाफ नोट क्या बोलते हैं इसको, होल नोट किसको बोलते हैं, हाफ नोट किसको बोलते हैं। जैसे कि कोई भी नोट से, जैसे कि एफ नोट से अगर एफ शार्प में हम लोग जाएंगे, ये हो गया हाफ नोट, और एफ शार्प से एफ नोट से जी जाएंगे, ये हो गया फुल नोट। मतलब मिडिल में एक नोट होना चाहिए, उसको छोड़ के जब उसका बाद का नोट हम लोग पकड़ेंगे तो वो होल नोट हो गया। तो कोई भी जो सा होगा, जो सा होगा उसके बाद एक होल नोट का बाद, होल नोट मतलब एक नोट छोड़ के जो नोट होगा वो रे होगा, वो रे होगा, समझ गया। मतलब हम बोलना चाहते हैं क्या, अगर सी सा होगा तो होल नोट मतलब ए हो गया हाफ नोट और ए हो गया डी, मतलब ये हो गया रे, मतलब सी अगर सा होगा तो रे होगा डी। फिर रे, रे का बाद होल नोट होगा गा, तो रे है डी, तो होल नोट मतलब ये इसको छोड़ देना पड़ेगा, तो ई होगा गा, ठीक है। गा का जस्ट हाफ नोट वो होगा मा, तो मा हो गया। तो हाफ नोट क्या है, देखिए इसके अंदर कोई नोट नहीं है, ई का, ई का एकदम बाद वाला जो नोट है वही है एफ, ये होगा मा। मा का होल नोट, मा से एक होल नोट होगा पा, पा से एक होल नोट होगा धा, धा से एक होल नोट होगा नी, और नी से एक हाफ नोट होगा, हाफ नोट होगा सा। कोई भी स्केल पे ये आप लोग अप्लाई कर सकते हो। जैसे कि हम सोच बोल रहे हैं, ए अगर सा होगा, एफ शार्प अगर सा होगा, जी शार्प रे होगा, क्योंकि देखो सा से होल नोट रे होगा, रे से होल नोट, तो ये अगर, ये अगर रे होगा, ए होगा गा, ए होगा मा, ए होगा पा, ए होगा धा, और इसका बाद जो है मतलब इधर से अगर जाएंगे तो ये सा रे गा हो गया, मा हो गया, पा, ए होगा धा, ए होगा नी, ए होगा सा। कोई भी, कोई भी स्केल में, कोई भी स्केल में आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हो। जैसे कि whole note, whole note, half note, whole note, whole note, whole note, half note. तो इसको लेके आप लोग सारे गामा कोई भी स्केल का निकाल सकते हो, कोई भी स्केल का। अभी हम लोग आ रहा है क्या, ट्रायड कॉर्ड किसको बोलता है। नॉर्मली ट्रायड कोई भी, कोई भी कॉर्ड का एक साथ, जैसे कि सा गा पा, इसको अगर हम लोग एक साथ पकड़ेंगे, पकड़ेगा तो ये हो गया ट्रायड। कोई भी स्केल का, सभी स्केल का सारे गामा है। अगर सी का पकड़ेंगे तो उसको बोलेंगे सी मेजर ट्रायड, डी का पकड़ेंगे तो, तो उसको बोलेंगे डी मेजर ट्रायड, और ई का पकड़ेंगे तो ई मेजर ट्रायड। तो ये बारह स्केल का, कोई भी स्केल का अगर सा गा पा आप लोग एक साथ पकड़ोगे तो उसको बोलते हैं मेजर ट्रायड। तो इसका हम लिख देते हैं कोई भी स्केल का मेजर ट्रायड। उसके बाद जो माइनर होता है, अगर सा गा अगर कोमल हो जाएगा, कोमल मतलब क्या है, नॉर्मल सा गा का पहले वाला नोट, ये ये समझाना है, और उसके साथ पा, ये हो गया माइनर ट्रायड, माइनर ट्रायड। तो ये ये हम लोग कैसे कैसे मतलब समझेंगे कैसे जो इसका इसका माइनर ट्रायड है, ये मेजर ट्रायड है, तो इसको थोड़ा सा हम हटा दे रहा है, तो एक मिनट रुकिए, ये इसको हटा दे रहा है, हाँ, ओ सॉरी सॉरी सॉरी, एक मिनट, अच्छा ये भी चला जा रहा है ना, इसको इरेजर मारना पड़ेगा, ठीक है ठीक है, छोड़िए, हम इस इसको ऊपर ही दिखाता है, नीचे में दिखाता है, टाइम टाइम बर्बाद होगा। तो जैसे कि ए सा हो गया, सी सा हो गया, ए रे हो गया, ए गा हो गया, तो अगर ई गा होगा तो इसका पहले वाला नोट क्या है, D sharp, D sharp note है, पहले वाला नोट है। तो सी डी शार्प और जी हम लोग जब पकड़ेंगे तो हो गया सी माइनर ट्रायड, तो इसीलिए गा का हम ब्रैकेट कर दिया है। तो गा अगर कोई स्केल का कोमल होगा, कोमल मतलब जो नॉर्मल सा गा है उसका पहला नोट जो एकदम जस्ट पहला नोट है, हाफ नोट जो पहला है, तो उसको हम लोग कोमल गा बोलेंगे। तो कोमल गा, सा और पा एक साथ जब हम लोग पकड़ेंगे तो उसको माइनर ट्रायड बोलता है। तो कोई भी स्केल का, जैसे कि C minor triad, C sharp minor triad, D minor triad, D sharp minor triad, E minor triad, F minor triad, ऐसा ऐसा करके बारह स्केल हम लोग निकाल सकते हैं। तो उसके बाद क्या होगा, अगर सी माइनर ट्रायड हम लोग अगर इसको करेंगे, इसका रिलेटिव जो कॉर्ड होता है जो गाना में बनता है, जैसे कि सी माइनर ट्रायड में आ, कौन सा कौन सा कॉर्ड प्रोबेबिलिटी है, मतलब आने का प्रोबेबिलिटी है गाना का सुर का हिसाब से। हम एक एक करके गाना बोलेंगे, उसका हिसाब से नोटेशन भी दिखाएंगे, नोटेशन दिखा के आप लोगों को समझा देंगे कॉर्ड कैसे अप्लाई करते हैं। तो उसके बाद हम लोग उसको Nuendo को Nuendo में खोलेंगे और कॉर्ड अप्लाई करने का तो तरीका हम बोल ही दिया है कैसे आप लोग आप लोगों को अप्लाई करना है। अगर आप लोगों को हाथ में बजाना नहीं है तो पेंसिल से काम कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। और नीचे का जो देख रहा है ना, ये स्टाफ स्टाफ का है, जैसे कि ये जी नोट हो गया तो ये ये जो है ये बास क्लीव है और ये ट्रेबल क्लीव है, ठीक है। तो ये राइट हैंड बोल सकते हैं आप लोग, ये लेफ्ट हैंड बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया जी, ये हो गया ए, ये हो गया बी, ये हो गया सी, ये हो गया डी, ये हो गया E, F G A B. उसके बाद देखो थोड़ा सा राइट हैंड में चला जा रहा है, ए बी सी चढ़ाई का D E F G A B C D, तो ऐसा ऐसा करके जा रहा है। तो एक साथ बजाना पड़ता है, स्टा, ये STUFF NOTETION है और इसका ही अल्फाबेटिक कन्वर्शन जो है ऊपर में दिया हुआ है, जैसे कि G A B C D E F G ऐसे ऐसा करके दिया हुआ है। तो देखिए हम लोग बहुत आ, आ, जान पहचान वाला एक बात बोल रहे हैं, जैसे कि 440 ट्यूनिंग, तो 440 ट्यूनिंग 440 ये ट्यूनिंग में तो सब चलता है। जैसे कि 440 ट्यूनिंग ये कौन सा नोट का है, सब नोट का अलग अलग ट्यूनिंग है, मतलब फ्रीक्वेंसी है। 440 440 जो नोट होता है उसको ए नोट बोलता है। नॉर्मली ए नोट है 440, तो ए नोट जो है मतलब मतलब ए अगर ए नोट 440 होगा, ए 880 हो जाएगा, 440 ऐड हो जाएगा। उसके बाद जो होगा 880 के साथ 440 ऐड हो जाएगा, उसके बाद जो होगा फिर चार 440 ऐड हो जाएगा। तो ऐसा ऐसा करके चलता है। तो इसका भी चार्ट हम लोग सीखेंगे, देखेंगे। इसका भी चार्ट एक होता है, कौन सा नोट कितना फ्रीक्वेंसी में चलता है, तो वो हम लोग थोड़ा सा एडवांस में तो बाद में देखेंगे। पहले आप लोग थोड़ा सा एक काम करिए, पूरा मेजर ट्रायड माइनर ट्रायड लिख लीजिए और पूरा दिमाग में बैठा लीजिए, क्योंकि ये मेजर ट्रायड है माइनर ट्रायड है। ये ये जब हो जाएगा ना, नेक्स्ट जो स्टेप हम लोग जाएंगे उसमें बहुत ही सुविधा हो जाएगा आप लोगों को। थैंक यू दोस्तों, thank you for watching this video. और keyboard keyboard का ONLINE CLASSES भी होता है, आ, आप लोग आ, हमको व्हाट्सअप कर सकते हो, जस्ट ओनली एसएमएस कर सकते हो। जो हम क्लास करने के लिए रेडी है, हम क्लास करना चाहते हैं तो हम करवाएंगे, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। मगर हफ्ते में एक ही क्लास नहीं तो दो हफ्ते में एक ही क्लास हो पाएगा। थैंक यू दोस्तों, thank you for watching this video.